Hello students, नमस्कार, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा चैनल Magnet Brains पर। और मैं अभिषेक अग्रवाल आपका Chemistry फैकल्टी हाजिर हूं एक और दमदार, एक और अमेजिंग, एक और एक्साइटिंग सेशन लेके भैया, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे again chemical reactions of aldehydes and ketones, लेकिन डिस्कस होगा part 2, क्योंकि भैया पिछले वीडियो में हम लोगों ने पार्ट 1 देख लिया था। पिछले वीडियो में हम लोगों ने ये जान लिया था कि कैसे Aldehydes और Ketones, जिनमें मेन कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट रहता है, वो किस तरीके से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन दिखाते हैं। और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में वहां बहुत सारी रिएक्शन पड़ी थी। शुरुआत हुई थी अमोनिया के एडिशन से, उसके बाद अमोनिया के डेरिवेटिव्स का एडिशन किया, उसके बाद हमने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का एडिशन किया, और ये सारी रिएक्शंस जो हमने पार्ट 1 में पढ़ी थी वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। लेकिन न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के अलावा भी Aldehydes और Ketones और भी कई रिएक्शंस दिखाते हैं, जिसके लिए हमने ये part 2 आपके लिए लाया है। यहां पर कुछ अदर रिएक्शंस की बात करेंगे। तो अगेन जो चैप्टर हमने स्टार्ट किया aldehydes, ketones and carboxylic acid, उसका ये इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, क्योंकि यहां से भी क्वेश्चन आपका बनेगा। क्योंकि केमिकल प्रॉपर्टीज याद करें, जब मैंने सिलेबस का ओवरव्यू दिया था इस चैप्टर का, तो आपको बोला था कि केमिकल प्रॉपर्टीज एल्डिहाइड और कीटोन की बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भैया वही Aldehydes और Ketones की प्रॉपर्टी हम यहां डिस्कस करने वाले हैं, यही प्रॉपर्टीज हम यहां डिस्कस करेंगे सेकेंड पार्ट में। बाकी आपको पता है Magnet Brains के प्लेटफॉर्म के बारे में कि नर्सरी से लेकर class 12 तक आप कोई सी भी क्लास में हो, आप कोई सा भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हो, आप कोई सा भी उसमें चैप्टर पढ़ना चाहते हो, तो अब आप यूट्यूब के साथ साथ Magnet Brains की वेबसाइट magnetbrains.com पर भी जाकर इन सभी लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हो। बहुत आराम से आप इन सभी लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हो, कोई आपको परेशानी नहीं होगी, क्योंकि बहुत ही इजी इंटरफेस है वेबसाइट का। आपको जाना है, बस अपनी क्लास सेलेक्ट करना है, अपना या तो एग्जाम सेलेक्ट करना है, अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, और पूरे सब्जेक्ट का एक कोर्स बनकर आपके सामने आएगा। उसमें डिटेल्ड थ्योरी के वीडियोस आपको मिलेंगे, उसके अलावा एनसीईआरटी के क्वेश्चंस जो हैं उनके सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे, CBSE का सैंपल पेपर मिलेगा, Magnet Brains की तरफ से जो सैंपल पेपर्स होते हैं जो पब्लिश होते हैं वो आपको सैंपल पेपर्स मिलेंगे। उसके अलावा one shot revision, online test series, मतलब कंप्लीट पैकेज मिलेगा, वो भी जीरो कॉस्ट पे। कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना आपको, कोई पैकेज बाय नहीं करना, कोई कूपन कोड का झंझट नहीं है, क्योंकि क्योंकि भैया 100% यहां पर आपको फ्री कंटेंट मिलता है Magnet Brains की तरफ से। तो यूट्यूब चैनल तो अपने को सब्सक्राइब करना ही है, साथ ही सब्सक्राइब करना है Magnet Brains की वेबसाइट, मतलब एक्सप्लोर करना है Magnet Brains की वेबसाइट magnetbrains.com को। क्लियर बात? क्लियर बात। चले अब स्टार्ट करते हैं भाई chemical reactions of aldehydes and ketones. और chemical reactions of aldehydes and ketones में हम जो मेन मुख्य रिएक्शंस जो होंगी जो हम पढ़ने वाले हैं, वो पहली रिएक्शन है ऑक्सीडेशन।
पहली रिएक्शन है ऑक्सीडेशन। अब हमें एक चीज बिल्कुल कंफर्म पता है कि Aldehydes और Ketones जब अपने आप को ऑक्सीडाइज करेंगे, Aldehydes और Ketones जब अपने आप को ऑक्सीडाइज करेंगे तो जस्ट इसके नेक्स्ट जो ऑक्सीडाइज्ड प्रोडक्ट होता है पूरी ऑक्सीडेशन चेन में, वो कार्बोक्सिलिक एसिड होता है। यानी कि Aldehydes और Ketones खुद को ऑक्सीडाइज करके भैया कार्बोक्सिलिक एसिड में अपने आप को तब्दील कर लेंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड में खुद को अपने आप को कन्वर्ट कर लेंगे। क्योंकि ऑक्सीडेशन चेन आपको याद होनी चाहिए भाई, ऑक्सीडेशन चेन मैं कई बार लिख चुका हूं, कई बार बता चुका हूं, वो चेन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने उसको ध्यान दिया है तो मैंने हमेशा वो चेन लिखी है, यहां पर भी मैं लिख देता हूं। शुरुआत होती है भैया हाइड्रोकार्बन से, it all starts with hydrocarbon. ये चेन मैं कई बार लिख चुका हूं, एक बार और आपको दे रहा हूं यहां पर लिखकर। तो शुरुआत होती है भैया हाइड्रोकार्बन से। हाइड्रोकार्बन को अगर आप ऑक्सीडाइज करते हो तो ये पहुंच जाता है अल्कोहल के पास, मतलब अल्कोहल बना लेगा। अल्कोहल को अगर आप ऑक्सीडाइज करते हो तो ये चीज पहुंच जाएगी एल्डिहाइड या फिर कीटोन में, एल्डिहाइड या फिर कीटोन में, डिपेंडिंग कि आपने डिपेंडिंग कि आपने कौन सा अल्कोहल लिया है। अगर प्राइमरी अल्कोहल है तो एल्डिहाइड, अगर सेकेंडरी अल्कोहल है तो कीटोन। और इसमें बाकायदा हमने प्रिपरेशन में देखा भी था, अल्कोहल से हम एल्डिहाइड और कीटोन ऑक्सीडेशन करके ही बनाते थे। लेकिन अब अगर हमारे पास एल्डिहाइड और कीटोन है तो इसको अगर हम ऑक्सीडाइज करने पर आए, इसका अगर हमने ऑक्सीडेशन किया तो इसके ऑक्सीडेशन के बाद हमें मिल जाएगा यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या मिल जाएगा हमें यहां पर? कार्बोक्सिलिक एसिड, जो कि फाइनल प्रोडक्ट होगा इस चेन का, और ये कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन हमें देखने को मिलेगा। संपट पड़ गई बात। जो चीज ऑक्सीडेशन के लिए <clears throat> ऐसे ट्रू है, वही चेन रिवर्स में रिडक्शन के लिए भी ट्रू होगी। रिडक्शन के लिए ट्रू होगी मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड को अगर हम रिड्यूस करेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा एल्डिहाइड और कीटोन में। एल्डिहाइड और कीटोन को अगर हम रिड्यूस करेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा अल्कोहल में। अल्कोहल को अगर हम रिड्यूस करेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा फिर से हाइड्रोकार्बन में। <clears throat> तो ये सब क्या होंगे, आपस में इंटरकन्वर्टेबल्स हो जाएंगे, एक फंक्शनल ग्रुप से दूसरे फंक्शनल ग्रुप में ये इंटरकन्वर्टेबल्स हो जाएंगे। अब हमारे पास एल्डिहाइड भी हो सकता है, कीटोन भी हो सकता है, क्योंकि हम चैप्टर में दोनों चीजें एक साथ लेकर चलते हैं भाई। तो एल्डिहाइड भी हो सकता है, कीटोन भी हो सकता है, बट अल्टीमेटली ये कन्वर्ट होगा किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में। नाउ द क्वेश्चन अराइजेस कि ऑक्सीडेशन करके कार्बोक्सिलिक एसिड तो बना लेगा, लेकिन इसमें भाई साहब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होगा?
इसमें जो ऑक्सीडाइज करेगा वो एजेंट कौन होगा, उस एजेंट की हमें यहां पर बात करनी है। तो बहुत सारे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आपके सामने हैं, जैसे कि सबसे पहला आता है टॉलेंस रिएजेंट। बचपन से हम पढ़ते हुए आ रहे हैं टॉलेंस रिएजेंट के बारे में। टॉलेंस रिएजेंट जो होता है वो अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन होता है। कौन सा सोल्यूशन होता है? अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन होता है। पहले एक काम करो, तुम इस चेन का स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे चर्चा करते हैं। इस चेन का स्क्रीनशॉट ले लो भाई। सो, ये चेन अपने को कभी नहीं भूलनी है, ये बात याद रखना, क्योंकि भैया ये चेन हर जगह काम में आएगी, ठीक है, हर जगह इंपॉर्टेंट होगी और ये चेन हर जगह अपने काम में आएगी। अब हम क्या बात कर रहे हैं, Tollens reagent. Tollens reagent basically होता है ammoniacal silver nitrate solution, ammoniacal silver nitrate solution, जिसमें अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट खुद को रिड्यूस कर लेगा और सिर्फ और सिर्फ एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर लेगा। एल्डिहाइड को क्यों ऑक्सीडाइज कर लेगा? क्योंकि मैं खास तौर पे बात बताता हूं, एल्डिहाइड में आपके पास कार्बन के साथ हाइड्रोजन की बॉन्डिंग है, जहां पर मेन ऑक्सीडेशन होना है। कहां पर है? अगर आप देखोगे तो एल्डिहाइड क्या है, R C double bond O और H, R C double bond O और एच। तो ये आपके पास कौन है? Mainly aldehyde, in which there is a carbon and hydrogen bond, in which there is a carbon and hydrogen bond. तो यहां पर आपके पास कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड है, ये बॉन्ड ही ऑक्सीडाइज होगा, मतलब यहां पर हाइड्रोजन हट जाएगा और हाइड्रोजन की जगह OH आ जाएगा, मतलब इसी कार्बन और H के बीच में कह लो ऑक्सीजन आ जाएगा, तभी तो एक कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। क्योंकि अगर एल्डिहाइड के फॉर्मूले को देखो और कार्बोक्सिलिक एसिड के फॉर्मूले को देखो तो ये आपको फॉर्मूला दिखता है R C double bond O bond O H. तो ये ऑक्सीजन क्या हो गया, बीच में आ गया, ये ऑक्सीजन क्या हो गया भाई, बीच में आ गया। तो ये ऑक्सीजन मेनली जो होगा ये आपका यहां पर बीच में आ जाएगा। तो इस वजह से आप ये कहोगे कि यहां पर आपको ऑक्सीडेशन देखने को मिल गया है, यहां पर आपको ऑक्सीडेशन देखने को मिल गया है। तो यही ऑक्सीडेशन हो पा रहा है because of C H bond, जो कि कीटोन में नदारद है, कीटोन में नहीं है। कीटोन में आपको क्या मिलेगा? कीटोन अगर आप देखो, कीटोन में आपको क्या मिलेगा? कीटोन तो आपका R C double bond O और आर है, R C O double bond O और यहां पर आपके पास आर है, मतलब यहां पर आपके पास कार्बन बॉन्ड कार्बन है। और भाई साहब अगर कार्बन बॉन्ड कार्बन रहा तो खेल बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि कार्बन और कार्बन के बॉन्ड को आप तोड़ नहीं पाओगे। फिर कार्बन और कार्बन के बॉन्ड को आप तोड़ नहीं पाओगे, कार्बन और कार्बन का बॉन्ड बड़ी मुश्किल से टूटेगा फिर। तो इसीलिए, इसीलिए हमें यहां पर एल्डिहाइड को ही ऑक्सीडाइज करने को मिलेगा टॉलेंस रिएजेंट से। कीटोन को हमारा टॉलेंस रिएजेंट कभी भी रिड्यूस नहीं कर पाएगा। कीटोन को हमारा ना तो टॉलेंस रिएजेंट ना ही फेलिंग सोल्यूशन, ये कभी कभी रिड्यूस नहीं कर सकते।
क्योंकि ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स है, मतलब कभी भी ऑक्सीडाइज नहीं कर सकते क्योंकि ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स है। ना ये कीटोन को ना तो टॉलेंस रिएजेंट कर सकता है, ना ही कीटोन को फेलिंग्स रिएजेंट कर सकता है, क्योंकि ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स है। तो क्या सर कीटोन कभी भी ऑक्सीडाइज नहीं होगा? मैंने ऐसा तो बिल्कुल नहीं कहा। मैंने ये कहा है कि Ketones इनसे ऑक्सीडाइज नहीं होगा भाई, लेकिन यस Ketones के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अलग होंगे, Ketones का भी ऑक्सीडेशन हम पढ़ेंगे, बिल्कुल पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल अगर हम टॉलेंस रिएजेंट की बात करें तो ये सिर्फ Aldehydes को कर सकता है ऑक्सीडाइज, जो कि अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट है। ये हो गया ammoniacal and this is AgNO3 silver nitrate solution. Even अगर हम बात करें Fehling solution, Fehling solution is ammoniacal cupric, cuprous ion, cupric ion, ammoniacal Cu2 plus solution complex with tartrate ion. तो इसमें बेसिकली टार्ट्रेट आयन होगा और अगेन फेलिंग सोल्यूशन यहां पर होगा। हालांकि फेलिंग के दो सॉल्यूशंस होते हैं, एक फेलिंग सोल्यूशन ए और फेलिंग सोल्यूशन बी, <coughs> उन दोनों से हमें सब्सिक्वेंटली उसको ऑक्सीडाइज कराना पड़ता है, बट अल्टीमेटली हमारा एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज हो जाता है कार्बोक्सिलिक एसिड में। हमारा जो एल्डिहाइड है वो अल्टीमेटली ऑक्सीडाइज हो जाएगा किसमें? कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो ये फेलिंग सोल्यूशन से भी होगा। कैसे होगा भी पूरी रिएक्शन में आपको बताऊंगा। <coughs> Third oxidizing agent will be Benedict solution. जो थर्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा वो अगेन बेनेडिक्ट सोल्यूशन होगा। Again can able to oxidize only aldehydes, can able to oxidize only aldehydes, it cannot oxidize ketones. Problem ketone के साथ कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन को आसानी से नहीं तोड़ा जा सकता और इनमें इतनी दम नहीं है कि ये इस बॉन्ड को तोड़ सके। ये सिर्फ किस बॉन्ड को तोड़ सकते हैं? कार्बन और हाइड्रोजन के बॉन्ड को। तो सिर्फ ये कार्बन हाइड्रोजन के बॉन्ड को तोड़ सकते हैं, which is alkaline Cu2 plus ion complex with citrate ion. तो दिस इज सिट्रेट आयन के साथ Cu2 plus ion का कॉम्प्लेक्स है बेनेडिक्ट सोल्यूशन, जबकि फेलिंग सोल्यूशन जो है वो Cu2 plus का सोल्यूशन कॉम्प्लेक्स है, अमोनिकल Cu2 plus का सोल्यूशन है विथ टार्ट्रेट आयन। तो ये आपका मिल जाएंगे आयंस और यही आयंस रिस्पॉन्सिबल होंगे ऑक्सीडाइज करने के, क्योंकि ये सारे सोल्यूशन, चाहे टॉलेंस रिएजेंट हो, चाहे फेलिंग सोल्यूशन हो, चाहे बेनेडिक्ट सोल्यूशन हो, ये खुद को रिड्यूस करेंगे लेकिन हमारे एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करेंगे। ऑक्सीडाइज कैसे करेंगे इसको और देख लेते हैं। ऑक्सीडाइज कैसे करेंगे? <coughs> सबसे पहले देखो टॉलेंस रिएजेंट के साथ। टॉलेंस रिएजेंट में आपने ले लिया एल्डिहाइड और इस एल्डिहाइड को ले लिया टॉलेंस रिएजेंट यानी कि अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट आयन के साथ। तो यहां पर हो गया AgNH3 whole twice plus 3OH minus के मीडियम में यहां देखो aldehyde is getting converted into carboxylate ion. ये कौन है? R C double bond O और O minus. So this is what you called as carboxylate ion.
This is what you consider to be carboxylate ion. RCOO minus, RCOO minus, तो RC double bond O, O minus. जाहिर तौर पर इसको अगर हम एसिडिक मीडियम में देंगे तो ये H प्लस गेन करके कार्बोक्सिलिक एसिड में भी कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब ये OH भी बन जाएगा, H प्लस ले लेगा तो। लेकिन यस, अगर कार्बोक्सिलेट आयन भी आ गया तो भी हम मानेंगे कि कार्बोक्सिलिक एसिड ही बन जाएगा। कार्बोक्सिलेट आयन तो बन गया ना, मतलब ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट तो हो गया ना, तो ये कार्बोक्सिलेट आयन में कन्वर्ट होगा, अलॉन्ग विथ वाटर निकलेगा। जो अमोनिया है अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट का, वो अमोनिया लगाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जो सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन बेसिकली था, उसमें जो सिल्वर था वो सिल्वर प्रेसिपिटेट हो जाएगा, वो सिल्वर उस टेस्ट ट्यूब में नीचे जम जाएगा। और सिल्वर मतलब चांदी जब नीचे जमेगी तो वो एक शीशे की तरह दिखाई देगी, जिसको हम सिल्वर मिरर कह देंगे। इसलिए कई बार ये टेस्ट माना जाता है सिल्वर मिरर टेस्ट। किस चीज का टेस्ट होता है ये? Aldehydes और Ketones में डिफरेंशिएट करने का। क्योंकि अगर तुम यही टॉलेंस रिएजेंट कीटोन को देते तो कोई भी रिएक्शन आगे नहीं होती। अगर यही टॉलेंस रिएजेंट तुम कीटोन को देते, यहां तो तुमने एल्डिहाइड को दिया, अगर तुम कीटोन को देते तो या कोई रिएक्शन नहीं होती। कोई रिएक्शन नहीं होती मतलब सिल्वर प्रेसिपिटेट नहीं होता। सिल्वर प्रेसिपिटेट नहीं होता मतलब सिल्वर मिरर फिर नहीं मिलता, और सिल्वर मिरर नहीं मिलता तो ये सिल्वर मिरर टेस्ट बन जाता एल्डिहाइड और कीटोन में डिफरेंस करने के लिए, डिफरेंस करने के लिए, और इसको बोलते हैं silver mirror test. Concept clear हो गया? तो याद रखना, अगेन मैं रिपीट कर रहा हूं, टॉलेंस रिएजेंट सिर्फ Aldehydes को ही ऑक्सीडाइज कर पाएगा, कभी भी कीटोन को ऑक्सीडाइज नहीं कर पाएगा, because it's a very mild oxidising agent. ये माइल्ड ऑक्सीडाइज, ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं है, ये कार्बन कार्बन बॉन्ड नहीं तोड़ सकता जो कीटोन में मिलता है, बट ये कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड जरूर तोड़ सकता है, और उसी वजह से ये कार्बोक्सिलेट आयन में कन्वर्ट होगा। सिल्वर नाइट्रेट चूंकि खुद रिड्यूस होगा, because it's an oxidising agent, तो वो खुद रिड्यूस होगा, तो खुद रिड्यूस होगा तो वो सिल्वर मिरर यहां पर फॉर्म कर लेगा। इन द सेम वे अगर एल्डिहाइड हमारे पास है तो भैया ये फेलिंग सोल्यूशन के साथ भी रिएक्ट कर सकते हैं। Fehling solution is basically cupric ion. Cupric ion है Cu plus two, जो क्यूपर कॉपर ऑक्साइड में मिलेगा हमें, क्यूप्रिक हाइड्रोक्साइड में, सॉरी कॉपर हाइड्रोक्साइड में मिलेगा हमें, और क्यूप्रिक हाइड्रोक्साइड में ये सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करके sodium salt of carboxylic acid बना लेगा। अगेन यहां पर आपको कार्बोक्सिलेट आयन मिल जाएगा। अगेन यहां पर आपको R C O O minus plus N A plus बोले तो कार्बोक्सिलेट आयन मिल जाएगा। So this is what you consider to be carboxylate ion. <coughs> ये आपको मिल जाएगा कार्बोक्सिलेट आयन।
मतलब अगेन आपका एल्डिहाइड यहां पर भी क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया, ठीक है। रही बात कॉपर प्लस टू आयन की, तो क्यूप्रिक आयन अपने आप को क्यूप्रस आयन में कन्वर्ट कर लेगा। सी यू टू ओ में आप देखोगे कॉपर पर प्लस वन का चार्ज है, ऑक्सीजन पे माइनस टू, दो कॉपर है सी यू टू, दो कॉपर पे प्लस टू, तो एक कॉपर पे प्लस वन, तो सी यू प्लस टू खुद को क्या कर रहा है, सी यू प्लस टू जो फेलिंग सोल्यूशन का है वो खुद को रिड्यूस कर रहा है कॉपर प्लस वन आयन में, तो वो रिड्यूस कर रहा है खुद को कॉपर प्लस वन आयन में, खुद को रिड्यूस कर रहा है किसमें, कॉपर प्लस वन आयन में। तो ये आपको कॉपर प्लस वन आयन दे देगा यहां पर, कॉपर प्लस वन आयन, ठीक है। लेकिन वो इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये कि हमारा एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज हो गया अलॉन्ग विथ वाटर, वाटर निकलेगा, but this is what we are having as the oxidation reaction of, of aldehydes through Fehling solution, through Fehling solution. तो ऊपर वाली रिएक्शन टॉलेंस की थी, नीचे वाली रिएक्शन फेलिंग सोल्यूशन की है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लें, इसके बाद फिर आगे चल, चर्चा करते हैं अगली रिएक्शंस पर। <coughs> ये इंपॉर्टेंट है भाई, इसमें टॉलेंस रिएजेंट फेलिंग सोल्यूशन दोनों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टॉलेंस रिएजेंट और फेलिंग सोल्यूशन पर आपको CBSE बोर्ड ने कई सालों में सवाल पूछे, कई सालों तक सवाल पूछे, ठीक है ना। काफी आप प्रीवियस ईयर अगर पेपर सॉल्व करते हो तो कई जगह ये क्वेश्चन मिल जाएगा कि how will oxidise aldehyde to carboxylic acid, तो वहां पर आपको टॉलेंस रिएजेंट, फेलिंग सोल्यूशन या वो टॉलेंस रिएजेंट के नाम से रिएक्शन पूछ सकते हैं। तो इस पर क्वेश्चन आता है, फ्रीक्वेंटली आता है। और डन, चलो आगे चलते हैं। Now aldehydes and ketones with a methyl और methylene group adjacent to carbonyl group are oxidized with SeO2। मतलब हमारे पास जो सेलेनियम डाइऑक्साइड है, जैसे सेलेनियम डाइऑक्साइड अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये भी हमारे एल्डिहाइड और कीटोन को 100% एल्डिहाइड को भी और कीटोन को भी दोनों को ऑक्सीडाइज कर सकता है, बट इसकी एक कंडीशन है। वो कंडीशन ये है कि कार्बोनिल के एडजेसेंट, यानी कि कार्बोनिल का जो कार्बन है वो मिथिलीन ग्रुप से अटैच्ड हो। Methylene group basically C H two group हम बोलते हैं, या फिर मिथाइल ग्रुप से ही अटैच्ड हो। तो मिथिलीन या मिथाइल ग्रुप से अटैच्ड होगा तो ही ये काम हो पाएगा। जैसे ये इथेनल, क्योंकि आप देखोगे कार्बन डबल बॉन्ड ओ दिख रहा है, <coughs> ये कार्बन डबल बॉन्ड ओ दिख रहा है, यहां पर आपने सी एच थ्री लिख दिया, तो ये कार्बन जो है वो सी एच थ्री से अटैच्ड है। ये जो कार्बन है ये बेसिकली किससे अटैच्ड है, ये सी एच थ्री से अटैच्ड है, तो this is attached with C H three. तो ये हो गया आपका कौन सा, इथेनल। बाकी यहां पर तो एच है, तो ये सी एच थ्री से अटैच्ड है। हंड्रेड परसेंट ये क्या करेगा, सेलेनियम डाइऑक्साइड से रिएक्ट कर जाएगा। सेलेनियम डाइऑक्साइड से रिएक्ट करेगा तो इसका दोनों पार्ट जो होगा वो एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहां पर आपके पास वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा सी एच ओ, और यहां पर सी एच ओ का फॉर्मेशन होगा, और इसके साथ H two O plus S E निकल जाएगा, H two O plus S E. तो यहां पर हम कहेंगे कि दोनों पार्ट जो हो गए वो एल्डिहाइड हो गया, और बेसिकली इसमें जो ऑक्सीडाइज, जो दोनों पार्ट है वो ऑक्सीडाइज हो गया, और दोनों पार्ट जो ऑक्सीडाइज हुए हैं उसमें एक पार्ट तो पहले से था, ये जो हाइड्रोकार्बन था ये पार्ट भी ऑक्सीडाइज हो गया, ये पार्ट भी ऑक्सीडाइज हो गया। क्लियर हो गया? तो ये पार्ट भी क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया। जो CH3 ग्रुप था वो CH3 ग्रुप क्या हो गया अपना, ऑक्सीडाइज हो गया। CH3 group, so this is CH3 group which has been oxidized. CH3 group oxidize हो गया CHO में। ये, ये अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है क्योंकि CH3 मतलब कहीं ना कहीं हाइड्रोकार्बन पार्ट था, और हाइड्रोकार्बन को आप करते तो नॉर्मली अल्कोहल बनता, लेकिन अल्कोहल भी नहीं बना, ये उसके आगे का प्रोडक्ट बन गया एल्डिहाइड। ये CH3, ये तो एक एल्डिहाइड था, वो भी एल्डिहाइड में बन गया। तो इसको हम कहेंगे ये अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ये कब होगा, सेलेनियम डाइऑक्साइड के साथ। तो कहने को ये कह सकते हैं कि सेलेनियम डाइऑक्साइड में Aldehydes का या Ketones का साइड चेन ऑक्सीडेशन होता है। मतलब मेन जो फंक्शनल ग्रुप है कार्बोनिल, वो ऑक्सीडाइज ना होकर साइड चेन वाला जो होता है वो ऑक्सीडाइज होता है। तो यहां पर आप कहोगे with selenium dioxide, with selenium dioxide the side chain, the side chain oxidation takes place, the side chain oxidation takes place. जो साइड चेन का ऑक्सीडेशन होता है वो यहां पर कैरी फॉरवर्ड होगा, साइड चेन का। <coughs> So with SeO2 the side chain oxidation will take place. That is, अगर इसको और डिटेल में लिखना चाहे, कार्बन एडजेसेंट टू CH3 और CH2 group adjacent to, adjacent to carbonyl group will get oxidized. Carbonyl group will get oxidized. तो जो कार्बोनिल ग्रुप के एडजेसेंट में जो CH3 या CH2 ग्रुप होगा वही क्या होगा, ऑक्सीडाइज्ड होगा, ऑक्सीडाइज होगा। और होना चाहिए, अगर तुम सेलेनियम डाइऑक्साइड से रिएक्ट करवा रहे हो तो CH3 ग्रुप या तो मिथाइल ग्रुप या मिथिलीन ग्रुप होना चाहिए जो ऑक्सीडाइज होगा, सिंपल। और सिर्फ वही होना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर कहीं आपको यह दिखता है कि बगल में H लगा हुआ है या बगल में कार्बन की लंबी चेन है तो फिर वो नहीं होगा। सिर्फ एक कार्बन अगर बगल में है तो वो अपने आप को ऑक्सीडाइज करेगा। तो ये CHO और CHO का फॉर्मेशन हो गया ऐसे, ठीक है ना। तो ये आपका बन जाएगा, अ, oxidise product which is two sided aldehyde, क्योंकि ये दोनों टर्मिनल्स पर आपको कौन मिल रहा है, एल्डिहाइड मिल रहा है। क्लियर हो गई बात, बहुत शानदार। लेट्स मूव अहेड, आगे चलते हैं अगले पार्ट पर, अगले पार्ट को डिस्कस करते हैं। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे आप लोग, फिर हम इसके अगले पार्ट पर डिस्कशन करेंगे, अगले पार्ट को क्या दिखता है। स्क्रीनशॉट लेते हुए चलेंगे भाई हर चीज का। ओके, क्लियर हो गया, चले बहुत बढ़िया।
Now another oxidising agent, another oxidising agent जिसने ऑक्सीडाइज कर दिया है फिर से हमारे एल्डिहाइड को और इस बार कीटोन को भी, क्योंकि दोनों इस बार ऑक्सीडाइज हो सकते हैं। So both aldehydes and ketones are oxidized by peroxy acids to esters and the reaction is called as Baeyer-Villiger oxidation. Baeyer-Villiger oxidation में aldehydes और Ketones जो है वो peroxy acids, peroxy acid समझते हो, ऐसे एसिड्स जिनमें आप परऑक्सी लिंकेज देखो। परऑक्सी लिंकेज का मतलब क्या है भाई? ऑक्सीजन की बॉन्डिंग ऑक्सीजन के साथ देखो, ऑक्सीजन का लिंकेज ऑक्सीजन के साथ देखो। तो जब दो ऑक्सीजन साइमल्टेनियसली एक साथ सिंगल बॉन्ड बनाकर अटैच्ड है, दो ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड के थ्रू अटैच्ड है, तो इस लिंकेज को हम परऑक्सी लिंकेज कहते हैं। कभी भी आप किसी भी ग्रुप में अगर एक ऑक्सीजन का बॉन्ड ऑक्सीजन से देख रहे हो, बाकी ऑक्सीजन का दूसरा बॉन्ड किसी और से है, लेकिन ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में ये जो सिंगल बॉन्ड है, इस लिंकेज को हम नाम देते हैं परऑक्सी लिंकेज। इस लिंकेज को हम नाम देते हैं peroxy linkage. So this linkage will be considered as peroxy linkage. तो ये परऑक्सी लिंकेज आपकी हो जाएगी, ये सिंगल बॉन्ड परऑक्सी लिंकेज आपका हो जाएगा। अब इसकी मदद से आप एल्डिहाइड और कीटोन को ईस्टर में ऑक्सीडाइज कर सकते हो। अगेन ईस्टर कार्बोक्सिलिक एसिड का ही डेरिवेटिव है, तो ये मत समझना हम चेन से भटक गए। अगर हम बोलते हैं कि एल्डिहाइड और कीटोन ऑक्सीडाइज करके खुद को खुद को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं, तो मतलब सिर्फ कार्बोक्सिलिक एसिड में ही करेंगे ये जरूरी नहीं है। वो कार्बोक्सिलिक एसिड के किसी भी डेरिवेटिव में भी कर देंगे तो भी हम उसे ऑक्सीडेशन प्रोसेस ही बोलेंगे। Are you getting my point? अगर वो किसी भी कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव में भी अगर अपने आप को ऑक्सीडाइज करेंगे तब भी उनको ऑक्सीडाइज्ड या उनका प्रोसेस जो होगा वो ऑक्सीडेशन ही कहलाएगा भाई। तो ऑक्सीडेशन आप परऑक्सी लिंकेज वाले एसिड से भी कर सकते हो जिसमें परऑक्सी लिंकेज होगा, ठीक है। रिएक्शन का नाम बेयर विलिगर ऑक्सीडेशन आप कहोगे इसको। This reaction is specially use for ketones. तो स्पेसिफिकली जब आप Ketones का यूज करना चाहते हो, जब आप Ketones का यूज करना चाहते हो तो स्पेसिफिकली Ketones का ऑक्सीडेशन आप इसी मेथड से करना चाहोगे। तो Ketones के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। तो देख लेते हैं यहाँ पर we have this is R C double bond O और R and then this is R C double bond O और एच। तो यहां पर आपको ऑक्सीजन मिल जाएगा बेसिकली, यहां पर सी और आर के बीच में एक ऑक्सीजन आ जाएगा। तो सी और आर के बीच में क्या आ जाएगा, एक ऑक्सीजन आ गया। तो यहां पर जो सी और सी का बॉन्ड है बेसिकली वो कार्बन कार्बन का बॉन्ड टूटेगा और कार्बन और कार्बन के बॉन्ड के टूटने पर यहां बीच में एक ऑक्सीजन आ जाएगा। तो यहां जैसे ही ऑक्सीजन आएगा तो ये ऑक्सीडाइज होकर ईस्टर बना लेगा। This is what you called as ester. तो ये ईस्टर का फॉर्मेशन आपको यहां पर मिल जाएगा which is R C double bond O, O और आर। तो ये बीच में जो ऑक्सीजन आया this is addition inserted oxygen from peroxy acid. तो ये ऑक्सीजन किससे आया है, परऑक्सी एसिड से आया है। तो कोई भी परऑक्सी एसिड आप लोगे उससे ही आपको ऑक्सीजन बीच में ऐड हो जाएगा। जैसे H2SO5 भी होता है, परऑक्सी एसिड ही होता है। H2SO5 में क्या होता है, H two S O five में सल्फर रहता है, डबल बॉन्ड ओ रहता है, यहां एक ओ एच रहता है, यहां एक ओ ओ एच रहता है और यहां पर आपके पास एक एच रहता है। तो एक्सक्यूज मी, तो यहां पर आपके पास basically sorry double bond O रहता है। तो यहां पर बेसिकली आपके पास क्या आ जाएगा, H two S O five. H two S O four में यहां पर सिर्फ ओ एच होता, ओ नहीं होता, लेकिन एक ओ आ गया और जहां ओ और ओ के बीच में आपको ये बॉन्डिंग दिख गई, जहां ये ओ और ओ के बीच में आपको बॉन्डिंग दिख गई, इस बॉन्डिंग को आप नाम दोगे पर ऑक्सी लिंकेज। इस बॉन्डिंग को आप नाम दोगे कौन सी, पर ऑक्सी लिंकेज। तो this is what you called as peroxy linkage. तो इसको आप नाम दे दोगे पर ऑक्सी लिंकेज। तो ये पर ऑक्सी लिंकेज का क्या हो जाएगा भैया, फॉर्मेशन हो जाएगा और इस तरीके से आपका ये ईस्टर में तब्दील हो जाएगा, ईस्टर में पूरी चीज कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है, चल स्क्रीनशॉट ले ले एक बार इस रिएक्शन का। हालांकि इंपॉर्टेंट नहीं है ये रिएक्शन, जितनी टॉलेंस रिएजेंट और फेलिंग सोल्यूशन से आप ऑक्सीडेशन कर सकते हो जितना वो इंपॉर्टेंट है उतना ये इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन येट अगेन अगर आपको ईस्टर बनाना हो कभी कीटोन को, तो कीटोन को ईस्टर बनाने की ये एक मेथड आप देख सकते हो। चल आ, आगे चलते हैं, <coughs> अगली मेथड पर आते हैं भाई। नेक्स्ट मेथड क्या है, ध्यान से सुनेंगे। The next method is aldehydes and ketones can or oxidize by strong oxidizing agents like KMnO4 in acidic medium, K2Cr2O7 in acidic medium और hot and concentrated HNO3 nitric acid. आपको पता है ये सारे जो एसिड, ये जो सारे कंपाउंड्स मैंने यहाँ लिखे हैं, ये सारे जो रिएजेंट्स मैंने यहाँ पर लिखे हैं, ये दुनिया के सबसे पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं। तो आप इन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स को लोगे तो एल्डिहाइड और इवन कीटोन, जो कि माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से होता नहीं था भाई कीटोन, वो कीटोन भी यहां पर ऑक्सीडाइज होगा और अल्टीमेटली एक ही प्रोडक्ट बनेगा, that is carboxylic acid. Carboxylic acid. तो ये बात बिल्कुल याद रखना, जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स, वो उनमें ये सब शामिल है। तो कभी आपको ऐसे याद नहीं आ रहा हो तो ये इनमें से एक भी याद कर लेना आप, तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स में आपको वो चीज मिल जाएगी। ठीक है, ये आप कोई भी एक याद कर लेना इनमें से, जैसे K M N O four in acidic medium, ठीक है, K two C R two O seven in acidic medium, या फिर एच एन ओ थ्री तो दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, बल्कि <coughs> ये जो एच एन ओ थ्री है तो दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, तो concentrated, hot and concentrated, hot and concentrated H N O three आप ले लेना।
तो ये सब आपके क्या हो जाएंगे, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स की कैटेगरी में होंगे। और स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होंगे अगर ये आपके, तो आप इनको एल्डिहाइड और कीटोन दोनों को ऑक्सीडाइज कराने में इस्तेमाल कर सकते हो। Ultimate product will be carboxylic acid. तो जैसे आपने इथेनॉल ले लिया, KMnO4 इन एसिडिक मीडियम लिया, इथेनोइक एसिड में कन्वर्ट हो गया। तो ये किस में कन्वर्ट हो गया, ethanoic acid, that is CH3COOH में। लेकिन अगर आपने एसीटोन ले लिया, propanone CH3C double bond O CH3, KMnO4 और एसिडिक मीडियम में, तो ये CH3COH ethanoic acid में कन्वर्ट हो गया। तो ये वाला पार्ट भी किस में कन्वर्ट हो जाएगा, इथेनोइक में। लेकिन याद रखना यहां से बॉन्ड टूटेगा, एक हाइड्रोकार्बन जो बच गया वो अल्कोहल में चला जाएगा, ठीक है। लेकिन ये जो दो कार्बन का है, ये दो कार्बन का दो कार्बन का एसिड बना लेगा। है तीन कार्बन प्रोपेन, लेकिन यहां से बॉन्ड जब ब्रेक होगा तो एक साइड दो कार्बन और एक साइड एक कार्बन, जो दो साइड वाला पार्ट है वो जाएगा एसिड बनाने, तो वो इथेनोइक एसिड, जिसमें कार्बोनिल आ गया वो एसिड जाएगा, जिसमें कार्बोनिल जाएगा वो एसिड जाएगा, और ये जो पार्ट होगा ये आपका बन जाएगा अल्कोहल। तो ये पार्ट आपको अल्कोहल दे देगा। तो आगे चलकर इसमें एक बाय प्रोडक्ट भी मिलेगा जो कि मीथेनॉल होगा, बट उसकी चिंता हमें इसलिए नहीं करनी क्योंकि वो बाय प्रोडक्ट है। मेन तो हमारा कौन सा कीटोन पार्ट हमारा जो हो गया, जहां पर कार्बोनिल ग्रुप मौजूद था, वो इथेनोइक एसिड में कन्वर्ट हो गया। तो ये हमारा किसमें कन्वर्ट हो गया भाई, इथेनोइक एसिड में। कंसेप्ट क्लियर हो गया पूरे तरीके से, क्लियर हो गया। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हमें यहां पर समझना है और देखना है। क्लियर, एकदम क्लियर, बहुत शानदार। तो भैया स्क्रीनशॉट ले लें इसका, क्योंकि ये रिएक्शन मैं मानता हूं ये सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये हमारी नॉर्मल ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। जैसा हम चाह रहे थे कार्बोक्सिलिक एसिड में एल्डिहाइड और कीटोन दोनों को ही कन्वर्ट करना, तो ये दोनों कन्वर्ट होने का ये एक प्रोसेस है जिसमें हम दुनिया के सबसे पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स लेंगे। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लें, इसके बाद आगे बात करते हैं। तो क्लियर हो गया भाई, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है क्योंकि नॉर्मल जो ऐसा ऑक्सीडेशन हम चाहते थे एल्डिहाइड और कीटोन का कार्बोक्सिलिक में हो, इसके थ्रू हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम आगे रिएक्शन देखें, अगली रिएक्शन जो होगी that is called as haloform reaction. ठीक है, हैलोफॉर्म रिएक्शंस होती है Aldehydes में और Ketones में बेसिकली पाई जाती है, खास तौर से उनके पास जिनके पास अल्फा कार्बन और अल्फा हाइड्रोजन्स होते हैं। तो अल्फा कार्बन और अल्फा हाइड्रोजन्स होने का मतलब यह है कि कार्बोनिल ग्रुप के साथ जो कार्बन जुड़ा है उसको हम अल्फा कार्बन कहेंगे, और उस कार्बन से जो हाइड्रोजन जुड़ा है उसे हम अल्फा हाइड्रोजन कहेंगे। ठीक है, तो अल्फा हाइड्रोजन जहां पर होगा वहां हैलोफॉर्म रिएक्शन 100% होगी फॉर अल्फा हाइड्रोजन। तो यहां पर अपन लिख देंगे अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए बिल्कुल, तो अल्फा हाइड्रोजन में रिएक्शन होगी। Acetaldehyde and methyl ketones react rapidly. अब एसिटल्डिहाइड आपका रिएक्ट कर सकता है, फॉर्मल्डिहाइड नहीं कर सकता क्योंकि फॉर्मल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन है ही नहीं। एसिटल्डिहाइड में एक है कार्बन जो कि आपका सी एच थ्री वाला ग्रुप है, तो वो सी जो है वो अल्फा है और उसके पास जो हाइड्रोजन है वो अल्फा हाइड्रोजन है। And methyl ketones, methyl ketones में तो आपको मिल ही जाएगा अल्फा कार्बन और alpha hydrogen. So they reacts rapidly with halogens that is Cl2, Br2 और I2 In the presence of alkali to form haloform and acid salts. तो ये हैलोजन से डायरेक्ट रिएक्ट करते हैं अल्कलाइन मीडियम में और ये हैलोफॉर्म्स बना लेते हैं। हैलोफॉर्म्स कैसे बनाएंगे ध्यान से देखेंगे। जैसे ये आपने कीटोन ले लिया, आपने Br2 के साथ इसकी रिएक्शन कराई, ब्रोमीन के साथ इसकी रिएक्शन कराई, in the presence of alkali that is NaOH, in the presence of sodium hydroxide जो कि एक अल्कली है, हीट करा और हीट करके आपने ये प्रोडक्ट बना लिया which is CHBr3, जो आपका ब्रोमोफॉर्म है। This is bromoform CHBr3। तो यहां पर आपका एक CH हो गया और जो दो H थे, तीन H में से दो H, तो वो Br से रिप्लेस हो गए और फाइनली जो बॉन्ड टूटा वो भी एक Br से रिप्लेस हो गया। तो मतलब कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है और तीन Br है, तो ये ब्रोमोफॉर्म हो गया। यहां तुम क्लोरीन भी ले सकते थे तो यहां पर क्लोरोफॉर्म बन जाता, CHCl3 chloroform बन जाता। साथ में यहां पर बन जाता आपका एक carboxylic acid, sodium salt of carboxylic acid, मतलब कार्बोक्सिलेट आयन बन जाता या कह लो कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट बन जाता। तो यहां पर आपके पास क्या मिल जाता, सॉल्ट बन जाता which is sodium salt of carboxylic acid, sodium salt of carboxylic acid. तो ये sodium salt of carboxylic acid का भी यहां पर क्या हो जाता, फॉर्मेशन हो जाता। क्लियर हो गई बात। Plus three H two O plus N A B R, तो ये तो बाय प्रोडक्ट्स हैं, एच टू और एन ए बी आर निकलेगा क्योंकि एक ब्रोमीन बचेगा वो एन ए के साथ चला जाएगा, तो एन ए बी आर यहां पर जो होगा वो फॉर्म हो जाएगा, सोडियम ब्रोमाइड। और अगर सी एल टू ले लेते तो सोडियम क्लोराइड बनता बाय प्रोडक्ट। लेकिन मुद्दा ये है कि ये आपका हैलोफॉर्म बन रहा है, इसलिए इस रिएक्शन का नाम है हैलोफॉर्म रिएक्शन। ठीक है, this reaction is used to diagnose the presence of C H three C O group. कभी आपको अगर C H three C O group का टेस्ट करना हो, इसको हम कहते हैं एसिटाइल ग्रुप, तो एसिटाइल ग्रुप का अगर आपको टेस्ट करना हो तो ये हैलोफॉर्म रिएक्शन उसका टेस्ट देती है। हैलोफॉर्म रिएक्शन टेस्ट उसको पूरा बोला जाता है, जिसमें आप एसिटाइल ग्रुप के प्रेजेंस का टेस्ट देते हो, क्योंकि यही एसिटाइल ग्रुप हैलोफॉर्म अलाउड करता है। तो यहां पर group and also to distinguish methyl ketones from others. तो मिथाइल Ketones को किसी और से डिफरेंशिएट करने में या डिटेक्ट करने में एसिटाइल Ketones, एसिटाइल ग्रुप को, एसिटाइल ग्रुप को टेस्ट करने के लिए भी आप हैलोफॉर्म रिएक्शन करते हो। तो this is a test for acetyl group. So this is considered as test for acetyl group. तो this is considered as test for acetyl group. तो ये बेसिकली एसिटाइल ग्रुप का टेस्ट करने के लिए कंडक्ट कराया जाता है, एसिटाइल ग्रुप का टेस्ट करने के लिए कंडक्ट कराते हैं। <coughs> क्लियर हो गया भाई, बहुत इंपॉर्टेंटली क्लियर हो गया। तो ये हैलोफॉर्म रिएक्शन है। क्या करना है, आपके पास अल्फा हाइड्रोजन वाला कोई भी एल्डिहाइड, कोई भी कीटोन अगर आपके पास होगा, आपको उसको halogen B R two, C L two, I two किसी से भी रिएक्ट करा सकते हो, कोई भी हैलोजन से, in the presence of an alkali.
अल्कली कौन सा होगा? जनरली सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो यहां पर आपका हैलोफॉर्म बनेगा। अगर आप क्लोरीन लोगे तो क्लोरोफॉर्म, ब्रोमीन लोगे तो ब्रोमोफॉर्म, आयोडीन लोगे तो आयोडोफॉर्म। CHCl3 chloroform है, CHBr3 bromoform है, CHI3 iodoform है। साथ में आपके पास यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट बनेगा, H2O release होगा और सोडियम के साथ भी वो हेलोजेनिक सॉल्ट बनाएगा, यानी कि सोडियम ब्रोमाइड, सोडियम क्लोराइड या फिर सोडियम आयोडाइड, डिपेंडिंग आपने कौन सा हेलोजन लिया है। स्क्रीनशॉट लेना है, इसके बाद फिर हम आगे बात करते हैं हैलोफॉर्म रिएक्शन, क्योंकि यहां पर कंप्लीट हो गई है भाई। इसके बाद फिर हम आगे बात करते हैं। ओके, सो यहां पर हम लोगों ने हैलोफॉर्म रिएक्शन पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। Let's move ahead. Reduction, as we know भाई, जब चीज ऑक्सीडाइज हो सकती है एल्डिहाइड एंड कीटोन, तो एल्डिहाइड और कीटोन को रिड्यूस भी कराया जा सकता है। और रिडक्शन कर हमें चेन मालूम है कि जो चेन होगी वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, अल्कोहल्स में, क्योंकि हमने अभी चेन पढ़ी थी पीछे। यहां पर अगर आप चेन देखो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन वाली, तो यहां पर हमने बहुत डिटेल में पढ़ा ये चेन। Aldehydes और Ketones को अगर आप रिड्यूस करोगे तो किस में कन्वर्ट होगा भाई, अल्कोहल में। किस में कन्वर्ट होगा, अल्कोहल में। तो this will going to convert itself into alcohol. तो एल्डिहाइड कीटोन आपके पास है, एल्डिहाइड कीटोन को रिड्यूस कर दिया and it will going to give you alcohol. तो यहां पर कैसे होगा वो रिडक्शन देखेंगे। यहां पर पूरा खेल इस बात का है कि जो C double bond O group है वो पाई बॉन्ड की शिफ्टिंग करेगा। जब पाई बॉन्ड की शिफ्टिंग करेगा तो एक तरफ ऑक्सीजन के साथ H जुड़ेगा, एक तरफ कार्बन के साथ H जुड़ेगा, तो कार्बन के साथ H और कार्बन के साथ OH, मतलब ये अल्कोहल ग्रुप में कन्वर्ट होगा। यानी कि जो कार्बोनिल ग्रुप है उसमें कार्बोनिल की जगह पर हाइड्रोक्सी आ जाएगा, C डबल बॉन्ड O की जगह COH हाइड्रोक्सी ग्रुप आ जाएगा और ये फिर अल्कोहल में अपने आप को रिड्यूस करेगा। और करना क्या है, पाई बॉन्ड का शिफ्ट करना है और दो हाइड्रोजन्स ऐड करने हैं। तो हाइड्रोजन ऐड करने के लिए हमें कोई हाइड्रोजन प्रोवाइडर चाहिए रहेगा, भैया कोई हाइड्रोजन देगा तभी वो ऐड करेंगे, और हाइड्रोजन को ऐड करवाएंगे हम लोग किसी रिड्यूसिंग एजेंट की मदद से। नेसेंट हाइड्रोजन क्योंकि हमें चाहिए, यहां हमें H2 नहीं चाहिए, हमें एक H का एटम यहां चाहिए, एक H का एटम यहां चाहिए, तो हमें हाइड्रोजन का एटम्स यहां पर चाहिए। तो हमें चाहिए वो नेसेंट हाइड्रोजन्स जिसको मिल, जिसको हम लेने के लिए रिड्यूसिंग एजेंट का इस्तेमाल करेंगे। And the best reducing agent is lithium aluminium hydride. Lithium aluminium hydride LiAlH4, ये दुनिया का स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है भाई। LiAlH4 जो है दुनिया का स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है, सबसे बेहतरीन रिड्यूसिंग एजेंट है, और ये आपको हाइड्राइड बेसिकली आयन देता है, यानी कि एक तरीके से हाइड्रोजन आपको देता है in the form of H minus, और H माइनस के फॉर्म में यानी कि हाइड्राइड आयन के फॉर्म में ये आपको देगा, तो आप उस आयन को यहां पर ऐड करा सकते हो, खासतौर से कार्बन के पास। तो ये यहां पर ऐड करेगा और आपको अल्कोहल में कन्वर्ट कर, कर देगा। तो कोई भी आपके पास कार्बोनिल ग्रुप हो, <coughs> कोई भी आपके पास कार्बोनिल ग्रुप हो, चाहे आप R C double bond O R oblique H लेकर चले हो, कोई भी आप लेकर चले हो, अगर आप इसको लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड दे रहे हो, <coughs> लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड अगर आप इसको दे रहे हो, तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के प्रेजेंस में ये क्या करेगा खुद को, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के प्रेजेंस में ये क्या करेगा खुद को, ध्यान से सुनेंगे, अपने आप को ये कन्वर्ट कर लेगा यहां पर, जिसमें आर बन जाएगा, सी बन जाएगा, ये OH हो जाएगा और ये आर ऑब्लिक एच हो जाएगा, और इस C के पास एक H और जुड़ जाएगा। तो इस C के पास भी क्या जुड़ जाएगा, बेसिकली एक H जुड़ जाएगा और ये आपका फॉर्मेशन हो जाएगा। So this is what you are having as its formation. Clear हो गया? तो यहां पर अल्कोहल आपका फॉर्म हो गया। This is what you have as an alcohol. अगर यहां पर आपने कीटोन लिया है तो ये 2 डिग्री अल्कोहल बनेगा, अगर यहां पर आपने एल्डिहाइड लिया है तो ये प्राइमरी अल्कोहल बनेगा, तो ये आपको अल्कोहल बनेगा। So reducing agents like lithium aluminium hydride reduces carbonyl group to this COH group, ठीक है। Uh, NaBH4 sodium boron hydride जिसको हम कहते हैं, NaBH4 sodium boron hydride can also show same capability but it is unable to reduce C double bond O group of ester and acid chlorides. तो सोडियम बोरॉन हाइड्राइड भी आप ले सकते हो जो सेम कैपेबिलिटी दिखाएगा, but it is unable to reduce CO group of ester and acid chlorides. तो एल्डिहाइड और कीटोन के तो C double bond O group को ये हाइड्रोक्सी ग्रुप यानी कि अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, लेकिन अगर ईस्टर और एसिड क्लोराइड का सी डबल बॉन्ड ओ हुआ, क्योंकि ईस्टर और एसिड क्लोराइड जो कि कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स हैं उनमें भी कार्बोनिल ग्रुप होगा, क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड हो या कार्बोक्सिलिक एसिड का डेरिवेटिव हो, कार्बोनिल ग्रुप तो उसमें भी है, तभी तो उनका उनका जिक्र भी हम इसी चैप्टर में करेंगे, क्योंकि इस चैप्टर में तो हम सारे कार्बोनिल कंपाउंड्स का जिक्र कर रहे हैं, भले वो कार्बोक्सिलिक एसिड और उसके डेरिवेटिव बाद में आएंगे लेकिन जिक्र हम करेंगे। लेकिन वहां पर हम सोडियम बोरॉन हाइड्राइड से रिड्यूस नहीं करा सकते, यहां करा लोगे क्योंकि एल्डिहाइड और कीटोन को में वो कैपेबल है रिड्यूस करने के लिए, लेकिन एसिड या एसिड क्लोराइड्स के कार्बोनिल को वो नहीं अल्कोहल में रिड्यूस कर सकते, इसलिए इसकी रिएक्शन सोडियम बोरॉन हाइड्राइड की बहुत लिमिटेड है, ठीक है। And acid chloride, zinc Hg with HCl reduces CO group to CH2 which is called as Clemmensen reduction. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे 5 स्टार बना लो, 100% इस पर 5 स्टार बना लो, क्योंकि मैं आपको बोल रहा हूं क्लीमेंसन रिडक्शन आपको आएगी। आप जब भी पेपर दे रहे हो, जिस ईयर में भी पेपर दे रहे हो, क्लीमेंसन रिडक्शन आपसे पूछा जाएगा। ये भी एक रिडक्शन है, बहुत स्ट्रॉन्ग रिडक्शन है, लेकिन ये सीधा एल्डिहाइड और कीटोन को रिड्यूस कर देता है फाइनल प्रोडक्ट में। फाइनल प्रोडक्ट बोले तो हाइड्रोकार्बन में। तो बीच में पहले अल्कोहल आता था, यहां देखो आप, अगर हम रिडक्शन चेन पर जाएं तो ये रहा एल्डिहाइड कीटोन, तो एल्डिहाइड Ketones को अगर रिड्यूस करेंगे नॉर्मल रिड्यूसिंग एजेंट के साथ तो ये अल्कोहल बनाएगा, और बहुत स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट के साथ करेंगे तो इवन हाइड्रोकार्बन भी बनाएगा। तो क्लीमेंसन रिडक्शन में सीधा ये हाइड्रोकार्बन ही बनाता है, सीधा क्लीमेंसन रिडक्शन में ये हाइड्रोकार्बन ही बनाता है। So this all happens in Clemmensen reduction, Clemmensen reduction. तो क्लीमेंसन रिडक्शन में 100% ये क्या करेगा, <coughs> क्लीमेंसन रिडक्शन में ये 100% क्या करेगा, हाइड्रोकार्बन फॉर्म करेगा क्लीमेंसन रिडक्शन में। तो यहां पर ये हाइड्रोकार्बन सीधा बना लेगा, सीधा हाइड्रोकार्बन बना लेगा। क्लियर हो गया एल्डिहाइड और कीटोन। और क्लीमेंसन में करना क्या है स्पेशल, कुछ नहीं, वो जो क्लीमेंसन से आप नेमिंग रिएक्शन है, नेमिंग रिडक्शन रिएक्शन है, तो क्लीमेंसन साइंटिस्ट का नाम है, और उन्होंने सबसे पहले क्या करा था, उन्होंने जिंक अमलगम ले लिया था। This is called zinc amalgam, Z N with H G लिखा हुआ है, यानी कि जिंक का अलॉय है मर्क्यूरी के साथ, जिंक का अलॉय है मर्क्यूरी के साथ, तो इसको हम कहेंगे zinc amalgam along with HCl। तो वो क्या करेगा, कार्बोनिल ग्रुप को सीधा CH2 group में रिड्यूस कर देगा और वहां पर आपको सिंपल एल्केन बनाकर दे देगा, सिंपल एल्केन बनाकर दे देगा। तो यहां पर आपका सीधा एल्केन का फॉर्मेशन हो जाएगा। This is called as Clemmensen reduction. तो दोनों का मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं आपको, दोनों का मतलब एक बार लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से कर कर देख लेते हैं और फिर एक बार क्लीमेंसन रिडक्शन से कर कर देख लेते हैं, ठीक है। तो this is reduction by aluminium, lithium aluminium hydride, example ले लेते हैं। So this is example of reduction by LiAlH4, LiAlH4, lithium aluminium hydride से इसको रिड्यूस करेंगे भाई। कैसे करेंगे देखेंगे, पहले एग्जांपल ले रहे हैं तो एक काम करते हैं, CH3 C double bond O और H, पहले इथेनल का भी ले लेते हैं। क्या करेंगे यहां पर, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड देंगे, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, यहां पर पाई बॉन्ड की शिफ्टिंग, पाई बॉन्ड की जैसी शिफ्टिंग होगी तो एक हाइड्रोजन यहां जुड़ेगा, एक हाइड्रोजन यहां जुड़ेगा। क्लियर हो गया, दोनों हाइड्रोजन यहां जुड़ जाएंगे भाई, ये दोनों हाइड्रोजन यहां जुड़ जाएंगे, तो यहां पर बॉन्ड फ्री हो जाएगा। This will become CH3C, इसके साथ एक H था तो ये हो जाएगा CH2, क्यों? क्योंकि एक H तो कार्बन के साथ भी आएगा, तो एक H यहां आएगा और एक H यहां आएगा। क्लियर हो गया। और यहां पर आ जाएगा आपके साथ सिंगल बॉन्ड OH, यहां आ जाएगा आपके साथ कौन, सिंगल बॉन्ड OH। तो ये आपका बन गया इथेनॉल।
क्या बन गया भाई आपका ethanol, which is primary alcohol, which is 1 degree alcohol. तो ये आपका इथेनॉल बन जाएगा which is primary alcohol, that is it is 1 degree alcohol. तो ये 1 डिग्री अल्कोहल का फॉर्मेशन देगा। <coughs> बट इसी जगह अगर आप कीटोन ले लेते, इसी जगह अगर आप कीटोन ले लेते, कीटोन होता C H three C double bond O C H three, तो यहां पर आपका O एक H आता, यहां एक H आता, किसके साथ? अगेन लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ, या इवन तुम सोडियम बोरॉन हाइड्राइड भी ले सकते हो, मैं वो भी ले लेता हूं, क्योंकि यहां तो ले सकते हो Aldehydes या सॉरी कार्बोक्सिलिक एसिड या उसके डेरिवेटिव्स में नहीं ले पाओगे, तो यहां तो ले लो कम से कम। तो ये हो जाएगा सी एच थ्री, यहां पर एक H जुड़ जाएगा और यहां कार्बन पर एक H जुड़ जाएगा, तो सी एच थ्री सी, यहां पर H जुड़ गया मतलब O के साथ, तो सिंगल बॉन्ड ओ एच, यहां पर आपके साथ एक H जुड़ गया, ठीक है, और यहां सी एच थ्री, तो ये हो गया आपका प्रोपेन टू ओल। यहां क्या हो गया, ये आपका प्रोपेन टू ओल, इसको आप कह दोगे 2 डिग्री अल्कोहल। तो सिंपल सी बात है, 2 डिग्री अल्कोहल बनेगा जब आप कीटोन को रिड्यूस करोगे, और 1 डिग्री अल्कोहल बनेगा जब आप 1 डिग्री अल्कोहल बनेगा जब आप सिंपल एल्डिहाइड को रिड्यूस करोगे। ये वही तरीका है जैसे 1 डिग्री अल्कोहल को हम ऑक्सीडाइज करते थे तो हमें एल्डिहाइड मिलता था, और 2 डिग्री अल्कोहल को जब हम ऑक्सीडाइज करते थे तो हमें कीटोन मिलता था। तो रिडक्शन में वो वही करस्पॉन्डिंग प्रोडक्ट बनाएंगे। क्या एल्डिहाइड को अगर आप रिड्यूस करोगे तो 1 डिग्री अल्कोहल बनेगा, कीटोन को रिड्यूस करोगे तो आपको 2 डिग्री अल्कोहल मिलेगा। संपट पड़ गई बात। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि फिर मैं आपको क्लीमेंसन रिडक्शन बताने वाला हूं। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप। तो भैया ये था लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ, लेकिन अगर हम क्लीमेंसन रिडक्शन अब देखें, क्योंकि क्लीमेंसन का भी मेरे को एग्जांपल देना था और क्लीमेंसन ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, तो अगर क्लीमेंसन रिडक्शन हम देखें तो क्लीमेंसन रिडक्शन में क्या होगा ध्यान से देखेंगे। यहां पर जिंक अमेलगम लेंगे विद HCl। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, मैं बता रहा हूं आपको, ये आपके पेपर में 100% प्रिंटेड है और 100% आएगी भाई, बहुत दावे से कह सकता हूं, पूरे एक्सपीरियंस से कह सकता हूं कि 100% ये रिएक्शन आपके क्वेश्चन पेपर में आएगी, भले एक सेट में आए, किसी भी सेट में आए, लेकिन आएगी जरूर ये क्लीमेंसन रिडक्शन। इसमें क्या करेंगे, इसमें भी अगर हम एल्डिहाइड कीटोन दोनों ले सकते हैं तो we have taken C H three, we have taken C H three, C double bond O और H, this is ethanal, C H three C double bond O C H three, this is propanone. तो ये आपका इथेनल हो गया, ये आपका प्रोपेनोन हो गया, ठीक है। और अब क्या करेंगे, इसकी रिएक्शन देखेंगे यहां पर, तो इसकी रिएक्शन देखेंगे यहां पर, ठीक है, इसकी रिएक्शन देखेंगे यहां पर, और रिएक्शन देखेंगे तो इथेनॉल और प्रोपेनोन की रिएक्शन में आपको क्या करना है, जिंक अमेलगम का इस्तेमाल करना है। Zinc amalgam along with HCl, zinc amalgam, zinc with mercury, amalgam मतलब अलॉय ऑफ मर्क्यूरी, तो जिंक और मर्क्यूरी अलोंग विथ HCl। आप इसकी रिएक्शन देखोगे, zinc amalgam along with mercury, zinc amalgam along with HCl, तो यहां पर ये जो CO ग्रुप है ये CH2 ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। ये जो आपको CO ग्रुप दिख रहा है, ये जो आपको C double bond O group दिख रहा है, ये CH2 ग्रुप में कन्वर्ट होगा, तो यहां बनेगा CH3 CH3। ये basically C double bond O जो ग्रुप है ये CH2 ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये CH2 हो जाएगा और एक H यहां पर है तो ये CH3 बन जाएगा। मतलब आप इथेनॉल से क्या बना लोगे, इसे इथेन बना लोगे। So this will going to give you ethane. तो ये बन जाएगा आपका इथेनॉल से ethane. In the same way अगर आप प्रोपेनोन को देखो तो प्रोपेनोन में भी ये कार्बोनिल ग्रुप मौजूद है भाई, प्रोपेनोन में भी ये कार्बोनिल ग्रुप मौजूद है, तो ये कार्बोनिल ग्रुप भी किससे रिप्लेस हो जाएगा, अगेन CH2 से रिप्लेस हो जाएगा। तो यहां पर आ जाएगा CH3, यहां पर आपका CH3 थाई, और अब CO की जगह रिप्लेसमेंट किसका आ रहा है, CH2 का आ रहा है, तो ये CH2 ग्रुप यहां पर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो ये था अपना प्रोपेनोन, अब ये बन गया सिंपल प्रोपेन, क्योंकि ये हाइड्रोकार्बन्स में कन्वर्ट करेगा, तो अब ये सीधा बन गया आपका कौन, प्रोपेन। तो ये प्रोपेनोन से बन गया प्रोपेन। रिएक्शन क्लियर हो गई दोनों, बिल्कुल क्लियर हो गई दोनों रिएक्शंस। तो ये रिएक्शंस जो होती हैं ये बहुत जरूरी होती है, ये जो रिएक्शंस होती हैं ये इंपॉर्टेंट रिएक्शंस होती हैं। तो यहां पर क्लीमेंसन रिडक्शन सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, अब तक जितनी भी रिएक्शन हमने पढ़ी है सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन अभी तक की क्लीमेंसन ही है इस चैप्टर से। इसके बाद एल्डोल और क्रॉस एल्डोल जरूर आएगा, उसको भी हम देखेंगे आगे चलकर, लेकिन फिलहाल ये रही हमारी रिएक्शंस क्लीमेंसन। लपक के अपने को क्या करना है, स्क्रीनशॉट लेना है, उसके बाद फिर हम आगे और रिएक्शंस देखेंगे। स्क्रीनशॉट लेंगे इसके आगे। तो क्लियर हो गया भाई क्लीमेंसन रिडक्शन भी पूरे तरीके से, सारी चीजें अपने को बिल्कुल क्लियर हो चुकी है, बहुत शानदार। तो आगे चलते हैं। तो यहां था हमारा रिडक्शन रिएक्शन, ठीक है। रिडक्शन हमने दो तरीके से किया, या तो आप रिड्यूसिंग एजेंट यूज कर लो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या sodium boron hydride. Sodium boron hydride याद रखना एल्डिहाइड कीटोन में यूज कर सकते हो, कार्बोक्सिलिक एसिड या उसके डेरिवेटिव में बिल्कुल नहीं कर सकते। और फिर कर लो या तो क्लीमेंसन रिडक्शन जो सबसे इंपॉर्टेंट है, और हमने सबके एग्जाम्पल भी देख लिए, ठीक है। In the same way hydrazine से भी आप रिडक्शन कर सकते हो, <coughs> क्योंकि हाइड्राजीन होता है NH2 बॉन्ड NH2, यहां पर हाइड्रोजन का भंडार है भाई, एक नाइट्रोजन के साथ दो हाइड्रोजन है और दूसरे नाइट्रोजन के साथ भी दो हाइड्रोजन है, बहुत ज्यादा मात्रा में हाइड्रोजन हैं। तो हाइड्रोजन का इतना अगर भंडार है तो आप क्या कर सकते हो, हाइड्रोजन को भी हाइड्राजी हाइड्रोजन को ऐड करने के लिए आप नाइट्राजीन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। रही बात दो एन बचेंगे यहां पर हाइड्रोजन जाने के बाद, क्योंकि NH2 NH2 में से हाइड्रोजन अगर चला गया हाइड्रोजन अगर चला गया तो नाइट्रोजन और नाइट्रोजन बचेगा, ये <coughs> दो नाइट्रोजन यहां पर बचेंगे। ये जो दोनों नाइट्रोजन है ये N2 बनकर रिलीज हो जाएंगे। तो ये क्या बनकर रिलीज हो जाएंगे, N2 नाम की गैस। तो ये दोनों नाइट्रोजन जो होंगे N2 बनकर रिलीज हो जाएंगे। So it will be followed by heating with strong base like alkali और alkaline glycol also reduces carbonyl to CH2 group, क्योंकि कार्बोनिल भी CH2 ग्रुप से रिलीज होगा। कैसे होगा देखो, यहां पर आपके पास कार्बोनिल ग्रुप है, या तो या एल्डिहाइड होगा या कीटोन होगा, कुछ भी हो सकता है, डबल बॉन्ड ओ है। अब अगर तुम हाइड्राजीन इसे दे रहे हो तो हाइड्राजीन का कमाल मैं आपको बता देता हूं। Hydrazine is NH2 bond NH2, मतलब ये चार हाइड्रोजन देने वाला है आपको। अब चार हाइड्रोजन तुम देखो कैसे मिलेंगे, चार हाइड्रोजन कैसे जाएंगे। This is hydrazine, hydrazine के साथ रिएक्शन हो रही है, तो यहां पर देखो एक हाइड्रोजन इसको, एक हाइड्रोजन इसको, एक हाइड्रोजन इसको, एक हाइड्रोजन इसको, और ये अल्टीमेटली दोनों बॉन्ड टूट जाएंगे, क्योंकि हमने इनको दो डिफरेंट एटम्स दे दिए, तो मतलब ये बेसिकली दोनों बॉन्ड फिर यहां से टूट जाएंगे। दो एटम्स दे दिए तो दोनों बॉन्ड टूट जाएंगे, तो ये बन जाएगा H2O बाय प्रोडक्ट है, इसकी चिंता ज्यादा मत करो, चिंता करो इसके साथ वाले प्रोडक्ट की। यहां देखो R C H two R oblique H, तो ये हो गया R C H two group और ये हो जाएगा आर ऑब्लिक एच। डिपेंड करता है आपने एल्डिहाइड लिया था या कीटोन लिया था, उस हिसाब से आपका वहां हाइड्रोकार्बन बनेगा, बट बनेगा आपका एल्केन, बनेगा 100% कौन आपका alkane. So this will give you alkane. तो यहां पर 100% आपका एल्केन का फॉर्मेशन हो जाएगा। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा भाई, एल्केन का। तो this will give you perfect alkane, तो एल्केन आपको यहां पर दे देंगे। तो हाइड्राजीन से भी हम क्या करा रहे हैं, अगेन रिडक्शन ही करा रहे हैं। हाइड्राजीन से भी हम क्या करा रहे हैं, अगेन रिडक्शन करा रहे हैं। चार एच मिलते हैं हाइड्रो, हाइड्राजीन से, NH2 bond NH2, तो दो एच इसको मिल गए, दो एच इसको मिल गए। डबल बॉन्ड के दोनों तरफ, अगल में बगल में, डबल बॉन्ड के अगल में भी, डबल बॉन्ड के बगल में भी, आप दो दो हाइड्रोजन दे दो, दो हाइड्रोजन इधर, दो हाइड्रोजन इधर, तो ये हो गया H2O, ये हो गया CH2। एक और चीज, N2 बचेगा तो प्लस N2 यहां से रिलीज हो जाएगा। नाइट्रोजन गैस जो है वो नाइट्रोजन गैस बनकर रिलीज हो जाएगा, तो ये प्लस N2 आपका रिलीज हो जाएगा। So this will give you nitrogen gas, तो ये N2 भी रिलीज हो जाएगा। कंसेप्ट क्लियर हो गया। So this will give you N2। ये हो गई पूरी रिएक्शन यहां से। तो उम्मीद करते हैं पूरी रिएक्शन क्लियर हो गई होगी अब तक, सारी चीजें हमने समझ ली है। तो similarly hydrazine followed by heating with strong base like alkali और अल्कलाइन ग्लाइकॉल, अल्कली अल्कलाइन ग्लाइकॉल की प्रेजेंस में रिएक्शन होगी, in the presence of alkali और अल्कलाइन ग्लाइकॉल और अल्कलाइन ग्लाइकॉल।
glycol, तो एल्कलाइन ग्लाइकॉल के प्रेजेंस में होगी ये। Reduces C double bond O group to CH2 group, C double bond O group to CH2 group, तो CH2 group तक ये जाएगा, तो C double bond O group को रिप्लेस कर देगा CH2 group को। Here N2 is also liberated and the reaction is called as Wolff Kishner reduction. Again one of the most important reaction, क्योंकि ये भी नेमिंग रिएक्शन है और बहुत फेमस रिएक्शन है ये भी, ये भी बहुत फेमस रिएक्शन है। This reaction is called as Wolff Kishner reduction, क्योंकि हाइड्राजीन से रिड्यूस हो रहा है, so this is called as Wolff Kishner reduction. <coughs> So hydrazine से क्योंकि ये क्या कर रहा है, हाइड्राजीन की मदद से ये जा रहा है, इसलिए इस रिएक्शन को हम नाम देंगे Wolff Kishner reduction. Wolff Kishner reduction. Again second most important after Clemmensen reduction, अगर कोई रिडक्शन में इंपॉर्टेंट है सेकंड रिएक्शन तो वो यही है, क्योंकि इसका भी बहुत फेम, आ, बहुत क्वेश्चन कई बार इसका आ चुका है, कई बार इसके क्वेश्चन पूछ चुका है, तो इस पर भी तुम लगभग लगभग चार स्टार तो बना लो। क्लीमेंसन पर अगर पांच बनाते हो तो इस पर चार स्टार बना लो, लेकिन इंपॉर्टेंट ये भी है। तो वुल्फ किश्नर रिडक्शन 100% आएगा। इसमें याद रखना है हमें हाइड्राजीन का हम इस्तेमाल करते हैं जो चार हाइड्रोजन देने की कैपेबिलिटी रखता है। चार हाइड्रोजन में से कार्बोनिल के ऑक्सीजन को दो मिलेंगे और कार्बन को दो मिलेंगे, तो ऑक्सीजन को दो मिल गए तो वो तो वाटर बना के निकल लिया, और कार्बन को जो दो मिले उसने एल्के, एल्काइल ग्रुप बना लिया, बेसिकली हाइड्रोकार्बन पार्ट बना लिया। तो यहां पर रिएक्शन होगी। रही बात दो एन जो बच गए वो N2 गैस बनकर हवा में रिलीज हो जाएंगे। So this is called as Wolff Kishner reduction. Clear हो गया? स्क्रीनशॉट ले लें, इसके बाद और आगे चर्चा करते हैं। ये जो सारी रिएक्शन है भैया ये नेमिंग रिएक्शन है, और नेमिंग रिएक्शंस जो होती हैं ये इंपॉर्टेंट होती हैं, ये बहुत ज्यादा जरूरी रिएक्शंस होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शंस होती हैं। तो ये नेमिंग रिएक्शंस ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शंस होती हैं। क्लियर हो गया? चले आगे देखते हैं। तो आगे देखते हैं यहां पर in the same way Mg in the presence of benzene, अगर मैग्नीशियम आपने लिया in the presence of benzene reduces carbonyl compounds to pinacols. Pinacols में भी कई बार रिएक्शन आती है। पिनेकोल्स बेसिकली विसिनल डायोल्स जैसे होते हैं, लेकिन विसिनल डायोल्स में कार्बन जिसके साथ OH जुड़ा हुआ है उसके साथ सब्स्टिट्यूएंट नहीं होता और कोई सब्स्टिट्यूएंट नहीं होता। यहां पिनेकोल्स का मतलब है कि सब्स्टिट्यूटेड कार्बन होगा, वो कार्बन जिसके साथ हाइड्रोक्सी जुड़ेगा। विसिनल होंगे, विसिनल मतलब OH दो होंगे अगल बगल के कार्बन पे पड़ोसी, लेकिन वो कार्बन H से नहीं बॉन्डेड होगा, उस कार्बन पर हर जगह सब्स्टिट्यूशन दिखेगा, तो इसको हम कहेंगे पिनेकॉल्स। तो आपके जो Aldehydes या Ketones के कार्बोनिल ग्रुप्स होते हैं वो कार्बोनिल ग्रुप्स आपके इसमें भी कन्वर्ट हो सकते हैं। लेकिन प्रोसेस कैसे होगी, या तो आप ले लो एल्डिहाइड या कीटोन में से कुछ एक, मैग्नीशियम लो बेंजीन के प्रेजेंस में। जब आप मैग्नीशियम लोगे बेंजीन के प्रेजेंस में तो मैग्नीशियम क्या करेगा, कार्बोनिल पार्ट में से ऑक्सीजन से और दूसरा भी एक ऑक्सीजन से कार्बन के बीच में जाके जुड़ जाएगा। ऑक्सीजन की मदद से <coughs> कार्बन कार्बन के बीच में जाकर जुड़ जाएगा। जैसे two R C double O R था, R C double bond O और यहां आर था, यहां पर भी फिर R C double bond O और आर था। क्या हो गया यहां पर, मैग्नीशियम आ गया तो क्या हो गया, पाई बॉन्ड की शिफ्टिंग हो गई, राइट। मैग्नीशियम आ गया तो पाई बॉन्ड की शिफ्टिंग हो गई। अब बॉन्ड यहां पर फ्री हो गया तो यहां पर एक Mg आ गया, ठीक है, यहां पर भी एक Mg आ गया, ऑक्सीजन का सिंगल बॉन्ड हो गया, मतलब ऑक्सीजन की बॉन्डिंग मैग्नीशियम से हो गई और यहां पर कार्बन से सिंगल बॉन्ड था, ठीक है ना। तो अब ऑक्सीजन की यहां बॉन्डिंग हो गई। दूसरी बॉन्डिंग जो ऑक्सीजन की देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी कार्बन से, मतलब ये बॉन्ड यहां शिफ्ट हो गया इसका, ठीक है। अब तुम बोलोगे सर फिर कार्बन पर एक बॉन्ड फ्री हो गया और इस कार्बन पर भी एक बॉन्ड फ्री हो गया, क्योंकि ये बॉन्ड अगर खुला है तो ऑक्सीजन पर एक बॉन्ड ये फ्री हो गया था जिसको मैग्नीशियम ने जोड़ लिया, ऑक्सीजन पर भी एक बॉन्ड ये फ्री हो गया था जिसको मैग्नीशियम ने जोड़ लिया था, लेकिन कार्बन का भी तो एक एक बॉन्ड फ्री हुआ, तो कार्बन ने ये आपस में बॉन्डिंग कर ली, कार्बन ने ये बॉन्डिंग आपस में कर ली। देखेंगे कैसे, यहां पर हो गया R C double bond O और आर, फिर हो गया ये R C double bond O और ये आर। आपने मैग्नीशियम के साथ ऐड किया इसको, मैग्नीशियम इसमें ऐड किया अलोंग विद बेंजीन, तो रिएक्शन में क्या करा आपने, मैग्नीशियम को ऐड किया, so this is plus magnesium along with benzene. तो यहां पर बेंजीन के साथ रिएक्शन आप करने वाले हो, बेंजीन के साथ रिएक्शन यहां पर होगी, ध्यान से देखेंगे जब बेंजीन के साथ रिएक्शन होगी तो क्या होने वाला है, ये हो गया आर सी आर, यहां पर ओ, ये ऑक्सीजन एक हो गया, ऑक्सीजन के साथ जुड़ गया Mg, Mg के साथ फिर जुड़ गया ऑक्सीजन, इस ऑक्सीजन के साथ था already C double bond O, यहां देखेंगे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के साथ था C, जो सिंगल बॉन्ड हो गया, जो फर्दर R और R से जुड़ा हुआ था, अब ये C आपस में भी जुड़ जाएगा, ये ऐसे, क्योंकि एक कार्बन पे भी बॉन्ड फ्री होगा ना, तो एक कार्बन पे बॉन्ड फ्री होगा तो ये हो जाएगा, ये आपका एक इंटरमीडिएट बनेगा। इसको जैसे ही आप हाइड्रोलाइज करोगे, पानी की मदद से तोड़ोगे, तो पानी की मदद से होगा क्या, पानी इज H2O, तो आपने H2O में से, पानी में से H2O में से O यहां रखा, एक H यहां रखा, एक H यहां रखा, यही H2O है, ये बॉन्ड तोड़ दिया और ये बॉन्ड तोड़ दिया, ये बॉन्ड तोड़ दिया और ये बॉन्ड तोड़ दिया, R C R O H, C R R और ओ एच। रही बात Mg की, तो MgO के साथ निकलकर MgO बना लेगा, ये तो बाय प्रोडक्ट है मैग्नीशियम ऑक्साइड, लेकिन ये हो गया आपका पिनेकोल, ये आपका बेसिकली बन गया पिनेकोल। तो अल्टीमेटली मैग्नीशियम बेंजीन के प्रेजेंस में जब आपके कार्बोक्सिल ग्रुप को, कार्बोनिल कंपाउंड्स को कार्बोनिल कंपाउंड्स को पिनाकॉल्स में रिड्यूस कर सकता है, क्योंकि रिडक्शन ऑफ कार्बोनिल कंपाउंड्स यहां पर अल्कोहल देंगे। लेकिन जब आपके पास मैग्नीशियम बेंजीन के साथ है और आपका कीटोन ग्रुप है तो ये पिनेकॉल्स के फॉर्म में अल्कोहल बनाएगा। Pinacols are kind of an alcohol, वो अल्कोहल ही है, बस अल्कोहल में विसिनल डायोल्स हैं और विसिनल में जो कार्बन है और OH जिससे जुड़ा हुआ है वो सब्स्टिट्यूएंट के साथ भी जुड़ा हुआ है, मतलब वो मिथाइल के साथ भी या किसी भी अल्काइल ग्रुप के साथ भी जुड़ा हुआ है। एक एग्जांपल देख लो तब और क्लियर हो जाएगी रिएक्शन। एक एग्जांपल और देख लो भाई, इसी श्रेणी में एक एग्जांपल और देख लो। सपोज करो हमारे पास है <coughs> C H three C double bond O C H three और हमने एक और ले लिया C H three C double bond O और सी एच थ्री, दो मोल्स ले लिए। इसकी रिएक्शन पहले मैग्नीशियम के साथ कराई in the presence of benzene, तो आप देखोगे क्या होगा, ये पाई बॉन्ड खुलेगा, ये पाई बॉन्ड खुलेगा, पाई बॉन्ड खुलेगा तो एक बॉन्ड इस पर फ्री होगा, एक बॉन्ड इस पर फ्री होगा, एक बॉन्ड इस कार्बन पर फ्री होगा। सिमिलरली एक बॉन्ड इस पर फ्री होगा और एक बॉन्ड इस कार्बन पर फ्री होगा। ऑक्सीजन के दोनों बॉन्ड पर मैग्नीशियम बीच में आएगा और कार्बन का दोनों बॉन्ड खुद से जुड़ जाएगा। कैसे? C H three C C H three था, यहां पर आ गया आपके पास O M G O C और यहां पर सी एच थ्री था और यहां पर सी एच थ्री था और यहां कार्बन ये आपस में जुड़ जाएगा, तो ये कार्बन आपका आपस में जुड़ जाएगा। अब आगे क्या करोगे आप, इसको हाइड्रोलाइज, तो आप इसका हाइड्रोलिसिस करोगे, हाइड्रोलिसिस पानी की मदद से इसको तोड़ने का प्रयास करोगे, तो पानी की मदद से तोड़ोगे तो पानी इज एच ओ एच, ये टूटेगा और ये टूटेगा, तो ये पार्ट बन जाएगा क्या, देखते चलेंगे सी एच थ्री सी, इसका सी एच थ्री ये बना देता हूं, इसके साथ एक ओ एच, इसके साथ ये एक ओ एच, ठीक है। फिर इस सी का बॉन्डिंग तो है ही इस कार्बन से, इस कार्बन के पीछे दो सी एच थ्री लगे हुए हैं तो दो सी एच थ्री ये रहे और इस पर भी एक ओ एच, तो ये ओ एच आ गया। प्लस क्या बन जाएगा, मैग्नीशियम का ऑक्साइड, प्लस क्या बन जाएगा, ये मैग्नीशियम ऑक्सीजन लेकर जाएगा ये वाला, ये ऑक्सीजन, तो ये बन जाएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड। लेकिन मुद्दा ये है, ये आपका कहलाएगा पिनेकॉल्स, ये कैटेगरी है, हालांकि इसका आईयूपीएसी नेमिंग आप कर सकते हो, लॉन्गेस्ट चेन आप इसे मानोगे चार कार्बन की, तो ये हो जाएगा आपका two two dimethyl butane two three diol, two three dimethyl, two three dimethyl, two two नहीं, two three dimethyl, so this will be two three dimethyl टू थ्री डाईमिथाइल, और टू थ्री डाईमिथाइल के साथ ये हो जाएगा ब्यूटेन, ब्यूटेन, ब्यूटेन के साथ ये हो जाएगा टू थ्री डायोल्स। तो ब्यूटेन के साथ ये हो जाएगा टू थ्री डायोल्स। तो two three dimethyl butane two three diols. अब ये पिनेकोल्स है, मतलब इसमें OH जो है, दोनों OH वो विसिनल है, विसिनल मतलब पड़ोसी हैं, लेकिन वो जो कार्बन है वो सब्स्टिट्यूएंट के साथ भी लगा हुआ है। ये मिथाइल ग्रुप सब्स्टिट्यूएंट है, ये मिथाइल ग्रुप सब्स्टिट्यूएंट है, तो इसको इसीलिए पिनेकॉल्स कहा जाता है। <coughs> इसको इसी वजह से क्या कहा जाता है, पिनेकॉल्स। तो ये पिनेकॉल्स नाम इनको दिया गया है इस वजह से। क्लियर हो गया, पिनेकॉल्स का वर्ड का मतलब समझ में आ गया, सारी चीजें यहां पर समझ में आ गई। तो ये अगेन एक रिडक्शन है <coughs> जिसमें कीटोन्स का आप मेनली इस्तेमाल कर रहे हो मैग्नीशियम और बेंजीन के प्रेजेंस में। पहले आप उसको एक इंटरमीडिएट के फॉर्म में लेकर आते हो, बाद में उसका हाइड्रोलाइज कराते हो तो वो पिनेकॉल बन जाता है। तो ये पिनेकॉल की रिएक्शन हो गई। स्क्रीनशॉट ले लें पहले इसका, फिर हम लोग आगे और चर्चा। तो भैया क्लियर हो गई ये रिएक्शन भी। तो this was the formation of pinacols, one type of an alcohol. और ये रिएक्शन हालांकि उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट पिनेकॉल्स करके नया चीज आ जाता है तो एकदम से वो लगता है कि यार इसको पढ़ लिया जाए, कभी पूछ ना लिया जाए, इसलिए ये चीज हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यहां पर हम लोगों ने देख लिया बच्चों सारी केमिकल प्रॉपर्टीज जो लगभग लगभग हमने Aldehydes और Ketones की पढ़ी है। हालांकि कुछ और प्रॉपर्टीज भी है जिनको हम अपने आने वाले वीडियो में जरूर कवर करेंगे। बाकी Magnet Brains के प्लेटफॉर्म के बारे में आपको पता ही है भैया, नर्सरी से लेकर class 12 तक का अगर आप कोई भी क्लास देखना चाहते हो, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हो, कोई भी चैप्टर का कोई भी टॉपिक अगर आप पढ़ना चाहते हो, तो आप अपनी पूरी पढ़ाई Magnet Brains के भरोसे पे बिल्कुल कर सकते हो। क्यों? क्योंकि Magnet Brains का यूट्यूब चैनल तो आपको मिलता ही है, देखो वहां पर, लेकिन जब आप वेबसाइट पर जाते हो ना तो आपको ये पूरा एक बहुत ही ईजी वे में एक्सेसिबल कोर्स मिल जाता है। जैसे ही आप वेबसाइट पर गए, वेबसाइट है Magnet Brains डॉट कॉम, वहां पर गए, अपनी क्लास सेलेक्ट करी या अपना एग्जाम सेलेक्ट करा, क्योंकि आप हो सकता है कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम जैसे एनटीएससी, ओलंपियाड, सीयूईटी या फिर आप यूपी बिहार बोर्ड स्पेसिफिक या CBSE बोर्ड स्पेसिफिक कोई एग्जाम दे रहे हो, तो आप वो बोर्ड सेलेक्ट करो, वहां पर क्लास सेलेक्ट करो, सब्जेक्ट सेलेक्ट करो जिसकी पढ़ाई आपको करनी है, उस सब्जेक्ट का पूरा कोर्स आपके सामने आ जाएगा। चैप्टर वाइज पूरी लिस्टिंग होगी, चैप्टर के अंदर टॉपिक की लिस्टिंग, टॉपिक के अंदर सब टॉपिक की लिस्टिंग। और ऐसा नहीं है सिर्फ कंसेप्ट वीडियोस मिलेंगे, कंसेप्ट वीडियोस तो आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएंगे, लेकिन वहां पर आपको पूरे लेक्चर सीक्वेंस में, लेक्चर के प्रॉपर नोट्स, लेक्चर के नोट्स के बाद आपका वन शॉट रिवीजन पूरे चैप्टर का, most important questions, previous year जितने क्वेश्चंस आए उस चैप्टर से वो, सैंपल पेपर्स जो CBSE ने सैंपल पेपर इशू किए हैं वो, एनसीईआरटी के पूरे सॉल्यूशंस, Magnet Brains के खुद के सैंपल पेपर्स जो आपके प्रैक्टिस पेपर्स हो जाते हैं, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, ये पूरा एक कंप्लीट सिलेबस, कंप्लीट कोर्स मिलता है वेबसाइट पर। और अगेन मैं बता दूं, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं है, कोई आपको यहां पर पेमेंट पे नहीं करनी, कोई फीस नहीं भरनी, कोई कूपन कोड का झंझट नहीं है, क्योंकि 100% ये फ्री कोर्स है। एकमात्र चैनल है दुनिया का जो आपको इतनी सारा कंटेंट, इतनी सारी चीजें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देता है। और अब तो भैया बुक्स और ई बुक्स भी आ गई है, Magnet brains की तरफ से आपको बुक्स और ई बुक्स भी मिलती हैं, जिसको एक्सप्लोर करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है, लिंक पर जाएं, क्लिक करें, आप जाकर एक्सप्लोर करें, सबकी अलग-अलग कैटेगरीज बनी है क्लास वाइज, आप उन बुक्स को भी देख सकते हो। और भैया क्योंकि पूरा जो, अ, प्लेटफॉर्म है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप अगर कुछ कंट्रीब्यूशन करना चाहते हो तो सबसे बेस्ट कंट्रीब्यूशन आप ये कर सकते हो कि आप लोगों को अवेयर कर सकते हो इस प्लेटफॉर्म के बारे में। यूट्यूब चैनल के बारे में आप शेयर कर सकते हो, वेबसाइट का लिंक भी शेयर कर सकते हो, जितने व्हाट्सएप ग्रुप बनाए, जितने टेलीग्राम चैनल्स बनाए, तुम्हारे जितने भी फ्रेंड सर्कल्स हैं उन सब में आप ये शेयर कर सकते हो, चाहे वो स्कूल में हो, कोचिंग में हो, कॉलोनी के हो, सोसाइटी के हो, कहीं के भी फ्रेंड्स हो, आप उनके साथ शेयर करके Magnet Brains का अपना एक्सपीरियंस और Magnet Brains में जितना भी खजाना आपको मिलता है वो सब आप शेयर कर सकते हो। इसी तरीके से Magnet Brains को अपना प्यार और सपोर्ट लगातार बनाए रखें, देते रहें। Stay tuned, stay connected, thank you.